एकांत के सौ वर्ष या वन हंड्रेड ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड। इस किताब को बीसवीं सदी के सबसे बड़े उपन्यासों में से एक माना जाता है। शायद ही दुनिया की कोई ऐसी भाषा हो जिसमें इस उपन्यास की सुंदरता का उल्लेख न हुआ हो। इस उपन्यास को प्रकाशित हुए अब तिरपन बरस हो गए हैं। इस आधी सदी में ये उपन्यास और इसके लेखक गाब्रियल गार्सिया मार्केस ने एक तरह से मिथकीय दर्जा हासिल कर लिया है। इसका अंदाज़ा इस बात से भी लगा सकते हैं कि दुनिया में कई लोग मार्केज को ईश्वर के बाद सबसे बड़ा लेखक कहते हैं। इस किताब ने करोड़ों पाठकों को दीवाना बनाया है, लेकिन इसके पीछे इसके लेखक के दीवानेपन का जादू है। जी हाँ, गाब्रियल गार्सिया मार्केज सिर्फ एक लेखक नहीं बल्कि एक दीवाने लेखक थे। लोग कहते हैं कि बिना पागलपन के कोई भी बड़ा काम नहीं हो सकता। मार्केज की एक कहानी सुनिए और आप जानेंगे कि पागलपन, रचनात्मक किस्म का पागलपन दरअसल क्या होता है। मार्केज इस उपन्यास को 18 साल तक सोचते रहे थे, लेकिन लिख नहीं पा रहे थे। एक रोज 1965 में अपने परिवार के साथ वो मेक्सिको के एक तटीय नगर की ओर जा रहे थे कि अचानक बीच रास्ते में उन्हें कुछ बातें सूझीं। उन्हें अपनी नानी से सुनी कहानियां हमेशा याद आती थीं और उस समय उन्हें महसूस हुआ कि अपनी किताब लिखने के लिए उन्हें किसी खास, किसी बेहद विद्वत्तापूर्ण शैली की ओर जाने की बजाय उस शैली को अपनाना चाहिए, बातचीत की उस शैली को अपनाना चाहिए जिसमें उनकी नानी कहानियां सुनाया करती थी। अचानक उनके भीतर से ऐसी आवाज आई जो इसी समय वो अपने सपनों की किताब को लिख सकते हैं, बस इसी समय वो लिखना शुरू कर सकते हैं। लेकिन मार्केस तो उस समय कार ड्राइव कर रहे थे। उन्होंने किसी से कुछ नहीं कहा, पूरा परिवार उनकी कार में था। उन्होंने कार बैक की, अपने घर की ओर मोड़ ली और डेढ़ घंटे बाद वो मैक्सिको सिटी में अपने घर पहुंच गए। सबको नीचे छोड़ा, अपने कमरे में पहुंचे और उपन्यास को लिखना शुरू कर दिया। 18 महीने तक, सुबह 9 बजे से दोपहर के 3 बजे तक गाब्रियल गार्सिया मार्केज इस उपन्यास को लिखते रहे। उन्होंने सारे काम छोड़ दिए। दिन में जिन वक्तों में वो नहीं लिख रहे होते, अपनी किताब और चरित्रों के बारे में सोचते रहते। एक बार तो मार्केज ने अंदाजे से कहा था कि ये जो पूरे डेढ़ साल 18 महीने मैंने किताब लिखने में गुजारे, उस दौरान कुछ नहीं तो कम से कम तीस हजार सिगरेटें पी डाली होंगी।
मार्केज कोई संपन्न व्यक्ति तो थे नहीं, ऊपर से सारे कामकाज भी छोड़ दिए थे, आमदनी का कोई जरिया नहीं था उनके पास। उनकी पत्नी का नाम था मर्सिडीज। वो बोली, आप अपना पूरा ध्यान किताब पर लगाइए, बाकी सारी चीजें मैं संभाल लूंगी। डेढ़ साल तक मारकेज़ ने आमदनी और रोजगार से जुड़ी किसी बात पे ध्यान नहीं दिया, वो बस लिखते रहे। और डेढ़ साल बाद उपन्यास पूरा करने के बाद जब वह अपने दीवानेपन से बाहर आए तो क्या पाया? उन्होंने पाया कि घर में फर्नीचर का एक टुकड़ा भी नहीं बचा है। पता चला कि डेढ़ साल तक मर्सिडीज घर के तमाम सामान बेच-बेच के किसी तरह काम चला रही थी। किताब पूरी करने के बाद मारकेज़ उसकी पांडुलिपि लेकर, मैन्युस्क्रिप्ट लेकर पोस्ट ऑफिस गए ताकि अर्जेंटीना में वो अपने प्रकाशक को भेज सकें। वहां उनके पार्सल का वजन ज्यादा निकला और जेब में पैसे कम थे, पोस्टेज चुकाने लायक पैसे नहीं थे। उन्होंने अपनी मैन्युस्क्रिप्ट को दो हिस्सों में बांट दिया, आधा इस लिफाफे में, आधा इस लिफाफे में, और सोचा कि प्रकाशक को अभी एक लिफाफा भेज देता हूं ताकि वो काम शुरू कर दे, दूसरा लिफाफा बाद में भेजूंगा जब पैसे जमा हो जाएंगे। लेकिन वहीं पे हड़बड़ी में उन्होंने गड़बड़ी कर दी और शुरुआत वाला हिस्सा भेजने की बजाय बाद वाला हिस्सा पहले ही भेज दिया। वहां से प्रकाशक का फोन कि ये तो कुछ समझ में आ ही नहीं रही है बात। अब दोबारा उन्होंने सारी कॉपी बनाई और पोस्ट ऑफिस पहुंच गए, लेकिन इस बार भी उनके पास पोस्टेज के लिए पैसे नहीं थे। तब उनकी पत्नी मर्सिडीज ने आखिरी गहना निकाला, उसे बेचा और उसे बेच करके पोस्टेज, डाक खर्च निकाला गया, टिकट खरीदा गया और उसके बाद 100 ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड की पांडुलिपि इस तरह प्रकाशक के पास रवाना की गई। और इस दीवानेपन का पारितोषिक देखिए, बहुत बड़ा पारितोषिक। किताब छप के आई और पहले ही दिन ब्यूनस आयर्स में उसकी तीन हजार कॉपीज बिक गई और पहले ही हफ्ते में आठ हजार कॉपी। ये सिर्फ एक ही शहर का आंकड़ा है। उस समय मारकेज़ की तमाम, उसके पहले जितनी किताबें छपी थी वो सब भी कुल मिला करके इतनी नहीं बिकी थी जितनी 100 ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड एक हफ्ते में ही बिक गई। स्पेनिश भाषा में उनकी किताब सबसे ज्यादा बिकने वाली किताबों में से है। 100 ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड से ज्यादा सिर्फ बाइबल बिकती है।
और इतने बरस, तिरपन साल बीत चुके हैं। बिक्री का ये आंकड़ा तो अब करोड़ों में पहुँच चुका है। किताब लिखने के दौरान मारकेज़ के घर के सामान और बीवी के गहने तक बिक गए थे, लेकिन छपने के बाद उनके पास बेशुमार दौलत आने लगी। उनकी किताब हर भाषा में अनुवाद होने लगी। जो मारकेज़ किराए के घर में रहते थे, जल्द ही उनके पास पूरी दुनिया में सात मकान हो गए। मैक्सिको सिटी में सत्तर के दशक में उन्होंने जो मकान बनाया था, वो सेंट्रली एयर कंडीशन था और उनके देश में ऐसे मकान महज कुछ गिने चुने लोगों के पास थे। तो ऐसा एक लेखक का जलवा और बाद के बरसों में अपनी कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा मारकेज़ युवा लेखकों को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको प्रशिक्षित करने के लिए, उनकी मेंटरिंग करने के लिए खर्च किया करते थे। बाकायदा अपनी भाषा में कई युवा लेखकों को वर्कशॉप्स के लिए या अनुदान दे करके अपने तरीके से काम करने को वो प्रोत्साहित करते थे। अपनी प्रतिभा और मेहनत में हमेशा भरोसा रखने वाले मारकेज़ को दुनिया के महानतम लेखकों में माना गया तो इसके पीछे एक बड़ा कारण था उनका दीवानापन। उनकी पत्नी मर्सिडीज उनके लिए एक शब्द इस्तेमाल करती थी स्पेनिश भाषा का, वह है इंसानों या फिर लोका, और दोनों शब्दों का अर्थ होता है पागल। हम लोग इसको हिंदी में जुनूनी कह सकते हैं। जुनूनी शब्द कहीं ज्यादा बेहतर होगा। किताब का नाम तो है एकांत के सौ वर्ष, यानी वन हंड्रेड ईयर्स ऑफ सॉलिट्यूड, लेकिन अगर इसके लिखने की प्रक्रिया पे कोई किताब लिखी जाए या लिखने की प्रक्रिया को एक इसी अंदाज में एक शब्द में बांधा जाए तो कह सकते हैं जुनून के डेढ़ वर्ष। जी हाँ, आज तिरपन साल बाद भी उनका ये जुनून लोगों को दीवाना बना रहा है। One hundred years of solitude Hindi में उपलब्ध है एकांत के सौ वर्ष शीर्षक से। यदि आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो इस किताब को ज़रूर पढ़िए। गैब्रियल गार्सिया मार्केस विश्व साहित्य में मेरे पसंदीदा लेखकों में से हैं और इस दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, तमाम ऐसे लोग हैं जिनके पसंदीदा लेखकों में वो शामिल हैं। गैब्रियल गार्सिया मार्केस पर सिर्फ एक वीडियो में बात नहीं करूंगा, उनकी हर किताब पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। One hundred years of solitude, love in the time of cholera और लेखन की उनकी शैली magic realism के लिए वो जाने जाते थे। उन्होंने लेखन की शैली पूरी दुनिया में बदल करके रख दी और गैब्रियल गार्सिया मार्केस से तमाम भाषाओं के लेखक प्रभावित रहे। अगले इस पूरे समयावधि में मारकेज़ थोड़ा थोड़ा इसी तरह मैं प्रस्तुत करता रहूँगा आप सभी लोगों के सामने। साहित्य, फिलॉसफी, प्रेम और सिनेमा से जुड़े मेरे वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आपको पता है कि आपको क्या करना है। जी हाँ, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तब तक आप मुझे बताइए कैसा लगा ये, आपके मन में जो सारी बातें हैं वो ज़रूर लिखिएगा, मैं पढ़ूंगा और फिर जल्द ही मुलाकात होती है। नमस्कार।